Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu Kashmir set paper one के फाइनल रिवीजन के लिए Full Syllabus Mock Test में लेकर आई हूँ, जिसमें स्टूडेंट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important and most expected questions हैं। ये सवाल आपको as it is upcoming examination में ज़रूर पूछे जा सकते हैं, इसीलिए हर एक क्वेश्चन के आंसर्स भी मैं आपको बताऊंगी, साथ ही आपको टिप्स और ट्रिक्स बताई जाएंगी जिससे कि बहुत इजीली आप सभी करेक्ट आंसर्स को एग्जाम में आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो चलिए फिर इसी के साथ सेशन को शुरू करते हैं। एंड इसके अलावा स्टूडेंट्स, आप इस मॉक टेस्ट में कितना स्कोर कर रहे हो वो हमारे साथ कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा।
स्टूडेंट्स, paper 1 में आपको हेल्प करने के लिए कंप्लीट कोर्स में लेकर आई हूं, जहां पर आपको डेली दो से तीन लाइव लेक्चर्स के साथ हंड्रेड परसेंट syllabus कवर करवाने की श्योरिटी दी जाती है। इसके साथ ही आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा, जिसमें कि आप अपने टीचर से सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो और आपको हर क्लास के बाद पी डी एफ भी मिल जाएगी, जिससे आपके नोट्स बनाने का समय बचेगा और रिविजन में आपको हेल्प करने के लिए ये मॉक टेस्ट भी हम लेकर आए हैं, जो कि पेपर के लेवल के हिसाब से ही बनाए गए हैं। ये एक ऐसा कोर्स है स्टूडेंट जो कि कम समय में paper 1 में हंड्रेड में से आपको अस्सी प्लस स्कोर करने में मदद करेगा। तो आप सभी को फ्री वीडियोस भी देखनी है तो ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड करिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाएंगे तो देखेंगे कंप्लीट कोर्सेज आपके सामने हैं। Unit wise and full syllabus mock test हम आपको देते हैं, जहां पर स्टूडेंट्स आपको यूनिट वाइज हम थियरी लेक्चर्स, पी डी एफ सब कुछ प्रोवाइड करवाएंगे, जो कि आपको पेपर में रिविजन करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। आपके स्टेट्स के अलावा अदर स्टेट्स के पीवाईक्यूज भी आपको जरूर पढ़ने चाहिए, जो कि हम आपको इस कोर्स में प्रोवाइड करवाते हैं। यहाँ से आपको पता चलेगा कि अपकमिंग एग्जामिनेशन का क्या लेवल हो सकता है और किस टॉपिक में से कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं। तो इसी के साथ ये नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप पूरी जानकारी ले सकते हो।
इसके साथ ही स्टूडेंट्स अब बढ़ते हैं डिस्कशन की ओर। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है, the most powerful factor affecting teaching effectiveness is what. So मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, मेरी टीचिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज क्या है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। क्या मेरी एज मैटर करती है कि अगर मेरी एज कम है या ज्यादा है तब आप लोग चीजों को समझोगे? जेंडर मैटर करता है, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी यानी कि व्यावसायिक दक्षता मैटर करती है, या फिर यूज ऑफ टीचिंग एड्स यानी कि पढ़ाने के लिए किन किन सहायक सामग्रियों का मैं यूज कर रही हूँ, जैसे कि अभी मैं लैपटॉप का यूज कर रही हूँ, पेन का यूज कर रही हूँ, ये सब चीजें। तो मोस्ट पावरफुल यहाँ पर बोला गया है, सो इसमें करेक्ट आंसर होगा option number three, that is professional competence. Professional competence क्या होता है? ये किसी पर्सन की, ये किसी टीचिंग टीचर की स्किल होती है। इसके अंदर किसी टीचर के नॉलेज को कंसिडर किया जाता है, उनके एट्रीब्यूट्स को कंसिडर किया जाता है कि वो
अगर किसी पर्सन में नॉलेज है तो वो कैसे अपना नॉलेज किसी के साथ शेयर करता है, किस तरीके से अपनी बात को प्रेजेंट करता है कि सामने वाला पर्सन भी उस चीज को समझ जाए। तो ये होता है प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस। ये क्यों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है? देखो स्टूडेंट्स, मान लीजिए कि मुझे अगर यूजीसी नेट एग्जामिनेशन का नॉलेज है लेकिन मुझे पढ़ाना नहीं आता, मेरी टीचिंग स्किल्स बिल्कुल जीरो है, तो वो नॉलेज किसी काम का नहीं, मैं किसी भी एंगल से टीचर नहीं बन सकती। वहीं अगर मेरी टीचिंग स्किल्स बहुत अच्छी है लेकिन मुझे नॉलेज नहीं है तो वो भी बेकार है। तो इन दोनों चीजों का, ये मेरे स्किल्स और नॉलेज दोनों चीजों के कॉम्बिनेशन को प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस बोला जाता है। Okay, next question is knowledge of the teacher that affects teaching pertains to. So so, किसी भी शिक्षक का ज्ञान जो होता है, टीचिंग टीचर का जो ज्ञान होता है जिससे कि वो अपने टीचिंग को अफेक्ट कर सकता है, वो किस डोमेन के अंदर आता है? Affective domain, cognitive domain, connotative domain, sorry conative domain या फिर साइकोमोटर डोमेन। तो आप सभी स्टूडेंट्स ने मेरे वीडियोस अगर रेगुलर देखे हैं तो हमने ब्लूम्स के वर्गीकरण को यानी कि ब्लूम के टेक्सोनॉमी को डिटेल में डिस्कस किया है। उसमें हमने ये नाम का कोई भी डोमेन नहीं पढ़ा, अफेक्टिव, कॉग्निटिव और साइकोमोटर पढ़े हैं। सो इन तीनों में से करेक्ट आंसर होगा। सो ये है option number two, that is cognitive domain. देखो कॉग्निटिव मैंने आपको हमेशा बताया है, जहां पर भी आपको कॉग्निटिव टर्म मिले इसका मतलब है कि हम किसी पर्सन की, किसी स्टूडेंट की, किसी की भी मेंटल एबिलिटीज की बात कर रहे हैं। ओके, मेंटल एबिलिटीज की बात कर रहे हैं तो वो कॉग्निटिव डोमेन होता है। सो, ये किस पे फोकस करता है? ये किसी भी पर्सन की इंटेलेक्चुअल स्किल्स पर फोकस करता है। जैसे कि मान लीजिए किसी प्रॉब्लम में मैं फंस गई तो मैं अपने इंटेलिजेंस को यूज करके कैसे उस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकती हूँ, अपने पुराने नॉलेज के बेस पे मैं नई चीज को कैसे क्रिएट कर सकती हूँ, या फिर किसी सिचुएशन में मैं किस तरीके से सोचती हूँ, ये सब मेरी मेंटल एबिलिटी यानी कि मेरे कॉग्निटिव डोमेन के अंदर आता है। सो यही है इसमें correct answer. Next question is which one of the following learners characteristics not affect the efficiency of the learner? So learner की वो कौन सी विशेषता है जो कि उनकी लर्निंग को इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं करता। सो, देखो स्टूडेंट्स, इस तरीके के क्वेश्चन में आप लोग हमेशा not term पर फोकस कीजिएगा। बहुत बार ऐसा होता है, हमारे साथ भी ऐसा होता था कि not term को हम लोग मिस कर जाते थे और पूरा आंसर गलत हो जाता था। तो ऐसे छोटे छोटे वर्ड्स पर आपने ध्यान देना है, ठीक है। एंड इस क्वेश्चन में ऑप्शंस है मेंटल मेच्योरिटी, कि किसी का मानसिक कितना पर्सन मेच्योर है, उनका इंटरेस्ट कितना है, उनका एटीट्यूड कितना है, या फिर उनका जेंडर क्या है। सो not बोला है, ठीक है। सो इसका आंसर जरूर आपको आता होगा। देखो स्टूडेंट्स, इसके आंसर पे जाने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अगर ये लेक्चर सीरीज आपको पसंद आ रही है, अभी तक के क्वेश्चन जो हमने किए ये आपको क्लियर है एंड आप चाहते हो कि इस तरीके की सीरीज मैं लेकर आऊं, तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइए ताकि मैं भी मोटिवेटेड रहूं और आपके लिए अच्छा काम करती रहूं और आपका एग्जाम एक महीने के अंदर क्वालिफाई कराने में आपकी मदद कर सकूं, ठीक है। सो not में यहाँ पर आता है जेंडर।
अब कोई आपको मेल टीचर पढ़ा रहे हैं या फिर फीमेल टीचर पढ़ा रहे हैं, आपको उससे मतलब नहीं होना चाहिए। आपको उनके इंटरेस्ट से, उनके नॉलेज से, उनके एटीट्यूड और उनके मेंटल मैच्योरिटी से मतलब होना चाहिए कि कैसे वो आपको पढ़ा रहे हैं, जो चीज़ की आपको रिक्वायरमेंट है कि उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वो पढ़ा रहे हैं। जेंडर यहाँ पर बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है। Okay, next question is the utilization of smart classroom facility depends on. So आप लोगों ने स्मार्ट क्लासरूम पढ़ा होगा जिसमें ब्लैक बोर्ड की जगह डिजिटल बोर्ड्स को यूज किया जाता है, ठीक है। ये सब चीजें किन चीजों पर डिपेंड करती हैं? सो, ये कंप्यूटर लिटरेसी, लिटरेसी, कंप्यूटर या फिर स्टूडेंट्स एज। तो इधर सबसे इंपॉर्टेंट है कंप्यूटर लिटरेसी, ठीक है। अब देखो, अगर किसी टीचर को कंप्यूटर यूज करना आता है, कैसे टेक्नोलॉजी के साथ काम करना है, ये सब चीजें आती हैं, तभी वो स्मार्ट क्लासरूम में आपकी मदद कर सकते हैं। ओके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अगर आप लोगों को जैसे मान लीजिए नॉलेज जितना मर्जी है, टीचिंग स्किल्स जितने मर्जी है, लेकिन अगर आप लोगों को जैसे मैं ऑनलाइन पढ़ा रही हूँ ऐसे पढ़ाने को बोला जाए एंड आप में से किसी को अगर कंप्यूटर नहीं पता, ये पी पी टी कैसे बनानी है, क्वेश्चंस कैसे लिखने हैं, जैसे मैं देखो आंसर पे क्लिक कर रही हूँ तो आपको आंसर नजर आ रहा है, ये सब चीजें कैसे यूज करनी है ये नहीं पता, तो आप लोग स्मार्ट क्लासरूम में थोड़ी सी दिक्कत शुरुआत में हो सकती है, यही इस क्वेश्चन में पूछा है। ओके, कंप्यूटर लिटरेसी का मतलब ही होता है कि कंप्यूटर के बारे में जानकारी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को कैसे यूज करना है, ये सब चीजें। Okay, next question is types of resources available to a teacher for professional development and learning include. So अब देखो कुछ कुछ रिसोर्सेज ऐसे हैं जो कि एक टीचर की प्रोफेशनल डेवलपमेंट में भी हेल्प करते हैं और उनके जो स्टूडेंट्स हैं उनकी लर्निंग में भी हेल्प करते हैं, उसकी डेवलपमेंट में भी हेल्प करते हैं। तो वो कौन कौन सी चीजें होती हैं? उनकी प्रोफेशनल लिटरेचर, कोलीग्स यानी कि आसपास काम करने वाले लोग, प्रोफेशनल एसोसिएशन या फिर प्रोफेशनल डेवलपमेंट एक्टिविटीज। सो ये सभी ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट हैं। Okay, so correct answer is one two three four, that is option number C. अगर देखो प्रोफेशनल लिटरेचर यानी कि आप लोगों को पता है कि प्रोफेशनली कैसे काम करना है, तो आप एक अच्छे टीचर बन सकते हो। एंड अगर आप अच्छे से प्रोफेशनली काम करोगे तो आपके स्टूडेंट्स जो हैं उनको भी चीजें समझने में आसानी होगी। कलीग्स, आप बहुत बार ऐसा होता है, जैसे मैं टीचर हूँ, मैंने भी अपने आसपास वाले लोगों से जब मैंने शुरू किया था टीचिंग तो बहुत कुछ सीखा कि कैसे पढ़ाना है, कैसे अपनी बात को रखना है। कई अच्छे कोलीग्स होते हैं उनसे हम चीज़ें सीखते हैं, कुछ कोलीग्स ऐसे होते हैं जिनसे चीज़ें हम नहीं सीखना चाहते, तो वो सब चीज़ें इसके अंदर आती हैं। Next is the group in which independent variable is present in known is known as. So variable क्या होते हैं? देखो कभी भी ये आपका रिसर्च एप्टीट्यूड का एक टॉपिक है। रिसर्च में वेरिएबल्स जो है वो कुछ भी हो सकता है। वेरिएबल कोई पर्सन भी हो सकता है, कोई प्लेस भी हो सकता है, कोई चीज भी हो सकती है, ठीक है। सो इंडिपेंडेंट यानी कि स्वतंत्र चर जो होते हैं वो उपस्थित रहते हैं, उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है एक्सपेरिमेंटल ग्रुप।
Research design is characterized as, so research में देखो आपको पता है कि रिसर्च का एक प्रॉपर डिजाइन होता है, सो उसमें क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। सो उसमें एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन मतलब एक्सप्लोर करना, कहीं पर भी एक्सप्लोर करना मतलब होता है खोज करना किसी चीज की। अब हम किसी चीज की खोज कब करते हैं जिसके बारे में हमें बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होता या फिर थोड़ा सा नॉलेज होता है, तो वहां पर हम एक्सप्लोर करते हैं। डायग्नोसिस यानी कि उसका उपचारक करना, उपचार करना क्या होता है, पहले उसके बारे में हम पता कराएंगे कि ये क्यों है, क्या है, फिर उसके बारे में हम फर्दर स्टडी करेंगे, वो डायग्नोज होता है। जैसे डॉक्टर इलाज करने से पहले डायग्नोसिस करते हैं, यानी कि वो पूरा चेक करते हैं कि ये बीमारी क्यों हुई, क्या हुई, हमने क्या खाया जिस वजह से हमें कोल्ड हो गया, इस तरीके से डायग्नोज करते हैं। सो रिसर्च डिजाइन में भी पहले पूरी जानकारी लेना इंपॉर्टेंट है, अपना खोज करना इंपॉर्टेंट है और एक्सपेरिमेंट करना भी इंपॉर्टेंट है। सो इसलिए करेक्ट आंसर है all of these. Next is a researcher examines the relationship between natural disaster and the behaviors that occur in that context. So ये रिसर्च में किसके एग्जाम्पल है? देखो स्टूडेंट्स, मैंने आपको रिसर्च में बहुत बार बताया है कि कभी भी आप लोगों को रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ क्वेश्चन पूछे जाए तो आपने उसको रिलेट करना है अपनी सिचुएशन के साथ। इसमें बोला है कि कोई भी नेचुरल डिजास्टर अगर हुआ, प्राकृतिक आपदा हो गई, ठीक है, प्राकृतिक आपदा हो गई, उसके बीच में रिलेशनशिप को एग्जामिन कर रहा है कोई पर्सन ए जो कि एक रिसर्चर है, ठीक है, उनके बिहेवियर से क्या फर्क पड़ सकता है ये बताया गया है, ये इस क्वेश्चन में कहा गया है। आपको बताना है कि कौन सा टाइप के रिसर्च का एग्जाम्पल है। सो, ये है आपके कोरिलेशनल रिसर्च का एग्जाम्पल। कोरिलेशनल, देखो कोरिलेशनल मतलब दो चीजों के बीच में रिलेशनशिप ये बताता है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, कोई प्राकृतिक आपदा आई, उससे किसी पर्सन पे क्या फर्क पड़ा, उन दोनों के बीच में रिलेशनशिप बताया गया है। So a correlational research design investigate relationship between two variables. Two variables, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन मिनिमम दो तो होने ही चाहिए, without researcher controlling and manipulating any of them, ठीक है। और इसको क्या बोला जाता है, non experimental type of quantitative research. So ये क्वांटिटेटिव और नॉन एक्सपेरिमेंटल की कैटेगरी में काउंट किया जाता है। Okay, next is the operational definition of variable indicates as to how that variable may be. So ये वेरिएबल क्या हो सकते हैं, मेजर्ड हो सकते हैं, मापा जा सकता है जिनको, वो होते हैं operational variables. Next we have is the longitudinal studies are the type of. So longitudinal studies होती है लंबे समय तक चलने वाली स्टडी, ठीक है। ये क्या होती है, पहले इसकी डेफिनेशन मैं आपको बता देती हूँ।
रिसर्चर क्या करते हैं, जो रिसर्चर होते हैं वो रिपीटेडली एग्जामिन करते हैं सेम इंडिविजुअल को to detect any changes that might occur over a period of time. जैसे कि मान लीजिए मैं रिसर्चर हूँ, ठीक है, और मैं आप में से किसी पर्सन ए के बिहेवियर को ऑब्जर्व कर रही हूँ, मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ आपके डे वन से। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी हैं या डेली हमारे साथ वीडियोस के माध्यम से जुड़े हुए हैं। मैं आप सभी को डे वन से ऑब्जर्व कर रही हूँ कि कौन बच्चा एक्टिव है कौन नहीं है, ठीक है। तो ये हो सकता है। उसके बाद मैंने डे थर्टी पे भी आपको ऑब्जर्व किया कि इतने लंबे समय में आप में कोई बदलाव आया, आपकी ग्रोथ, आपकी डेवलपमेंट, आपके एग्जामिनेशन के प्रति जो आपका इंटरेस्ट है उसमें कोई बदलाव आया या नहीं आया। मैं धीरे धीरे समय के साथ साथ आप पे ध्यान दे रही हूँ। ये लॉन्गिट्यूडनल स्टडी होती है, ठीक है। सो इससे क्या होता है, ये आपको डेवलपमेंट स्टडी भी इसको बोला जाता है, यानी कि आप लोगों का विकास हो रहा है कि नहीं, ये इसमें जनरली मेजर किया जाता है। Okay, next is which of the following is not a type of research report. So research report का टाइप इनमें से कौन सा नहीं है? करेक्ट आंसर पे जाते हैं, वो है text book of a subject. अब देखो रिसर्च रिपोर्ट का टाइप, रिसर्च रिपोर्ट क्या होते हैं, रिकॉर्डेड डेटा होता है जो कि रिसर्चर ने प्रिपेयर किया होता है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट की होती है अपने एनालिसिस के द्वारा। Research report is reliable source, ये एक रिलायबल रिसोर्स होता है to recount details about a constructed research. So उसमें थीसिस भी होती हैं, डिसर्टेशन भी होता है, रिसर्च पेपर होता है, कॉन्फ्रेंस, सेमिनार, ये सब चीजें भी आ जाती हैं। Okay, next question is failure to acknowledge the borrowed material in thesis, dissertation, research paper is called. तो इसको बोला जाता है प्लेगरिज्म। कई लोग इसको प्लेजरिज्म बोलते हैं, कई बार आप इसको प्लेगरिज्म भी बोल सकते हो, यानी कि साहित्यिक चोरी। अब देखो चोरी करना वैसे भी गलत है। अब मान लीजिए कि मैंने कोई रिसर्च की थी, मान लीजिए मैंने किसी भी सोशल वर्क पर अपने रिसर्च की पी एच डी के दौरान, ओके, सो उस समय पे मैंने क्या किया, मेरा जो भी डेटा था, मेरी जो भी थीसिस थी या फिर मेरा जो भी डॉक्यूमेंट मैंने बनाए थे, वो सब डॉक्यूमेंट आप में से किसी भी ए बी सी नाम के पर्सन ने यूज कर लिए, और जो मेरा डेटा था, जो मेरी फाइंडिंग्स थी, जो मेरे सॉल्यूशंस थे, उसको आपने एज it is use कर लिया। तो मैं आपको बोलूंगी कि आपने साहित्यिक चोरी की है। लेकिन वहीं अगर आप लोग ये डेटा को यूज कर रहे हो एंड मुझे बताकर यूज कर रहे हो कि मैम आपने जो रिसर्च टॉपिक लिया था हमारा भी टॉपिक है एंड हम आपकी डेटा को यूज करना चाहते हैं, इसके आगे और रिसर्च करना चाहते हैं, तो क्या हम कर सकते हैं? अगर मैं परमिशन दे दूंगी तो वो प्लेजरिज्म नहीं होगा। बिना पूछे बिना मांगे आप किसी के डॉक्यूमेंट को या किसी के रिसर्च के डेटा को यूज करोगे तो वो साहित्यिक चोरी होगी, जो कि एक अपराध हम रिसर्च में इसको मान सकते हैं। Okay, या फिर अगर ले रहे हो तो वहां पर उनका नेम मेंशन भी करना पड़ता है। जैसे आपने अपनी रिसर्च में मेंशन कर दिया कि यस, हमने जो भी डेटा यूज किया है, जो भी आगे आपको सॉल्यूशन देखने को मिलेंगे, ये सारे हमने अंकिता सूद मैम की रिसर्च में से उठाए हैं। तो अगर आप मेरा नाम वहां पर मेंशन कर दोगे या आपने जो भी रिसर्च आपका टॉपिक है उनको मेंशन कर दोगे तो वो प्लेजरिज्म नहीं कहलाएगा। इस क्वेश्चन में पूछा गया था फेल्ड टू एक्नॉलेज, यानी कि आप उनका नाम वहां पर मेंशन करना भूल गए थे जिनसे भी आपने थीसिस और डिसर्टेशन का मटेरियल लिया था। Next is which one of is not, again देखो, not the type of communication according to direction of communication. So communication के डायरेक्शन में देखो डाउनवर्ड यानी कि एक अपर लेवल का पर्सन किसी लोअर लेवल पर बात कर रहे हैं। मान लीजिए कि किसी टेंथ क्लास का बच्चा फर्स्ट क्लास के बच्चे से बात कर रहे हैं तो वो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन है। फर्स्ट क्लास का बच्चा टेंथ वाले से बात कर रहा है तो वो अपवर्ड कम्युनिकेशन है, ऊपर की ओर है। हॉरिजॉन्टल क्या होता है, समान लेवल पर। टेंथ क्लास में सेक्शन ए का बच्चा सेक्शन बी के बच्चे से बात कर रहा है इस टेंथ क्लास में ही, तो ये हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन है। सो इसमें क्या है, डायरेक्शन बता रही है, लेकिन इंडिविजुअल यानी कि कोई एक बंदा किसी दूसरे से बात कर रहा है, इसमें किसी भी तरीके की डायरेक्शन नहीं बताई है, तो ये है करेक्ट आंसर इसमें, क्योंकि पूछा गया था not. Next is which of the following initiates the process of communication. So इसमें बोला गया है संप्रेषण प्रक्रिया का आरंभ कौन करता है। So आरंभ कौन करता है, देखो बातचीत करने में दो लोग होते हैं। अब दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, ए और बी, ठीक है। ए ने पहले बी को बोला हेलो, ओके, तो ये क्या है, ये है सेंडर जिन्होंने मैसेज भेजा या फिर मुंह से सामने बोला हेलो। बी कौन है, बी है रिसीवर जिन्होंने सुना। तो सबसे पहले इनिशिएट किसने किया, बात करना शुरू किसने किया, सेंडर ने किया। So correct answer is option number C, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस जो होते हैं ना स्टूडेंट्स, वहां पर देखो डिकोडर एनकोडर भी इंपॉर्टेंट है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, है ना, इस पे एक सेपरेट वीडियो में लेकर आई हूँ। एनकोडर देखो, इसमें जो सेंडर होता है, आपको मैं अच्छे से बता देती हूँ, ए है सेंडर जिन्होंने मैसेज भेजा, ठीक है, इनको बोला बोलेंगे हम लोग एनकोडर। बी है रिसीवर जिन्होंने मैसेज रिसीव किया, और इनको क्या बोलेंगे, इनको बोलेंगे डिकोडर। और मीडियम क्या होता है, मीडियम होता है माध्यम, माध्यम मतलब कैसे मैसेज भेजा, सामने बोलकर मैसेज भेजा, मोबाइल में मैसेज किया, या फिर चिट्ठी लिखी, या फिर किसी भी सोशल मीडिया के थ्रू मैसेज किया, कुछ भी हो सकता है। ये होता है medium. Next is effective communication presupposes. Effective communication पूर्ण नियत क्या करता है? ये पैसिविटी करता है। सो पैसिव कम्युनिकेशन क्या होता है? It is not expressing your honest feeling. ठीक है, जो हमारी ऑनेस्ट फीलिंग होती है, हमारे थॉट्स होते हैं, विचार होते हैं, ये सब चीजों को अच्छे से रिप्रेजेंट वो नहीं करता passivity. Next question math reasoning से है। रीड को अगर फोर्टीन बोला जाता है तो लर्न को क्या बोला जाएगा? देखो इसको कैसे करना है, इसके लिए आपको R E A D read लिख देना है। आर आर किस नंबर पर आता है? जैसे ए वन पर आता है, ए आता है फर्स्ट नंबर पर, डी आता है हमारा फोर्थ नंबर पर, ई आता है फिफ्थ नंबर पर, वैसे ही आर आता है एटीन नंबर पर। आपने क्या करना है, इन सबको ऐड कर देना है, रिजल्ट आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी एट। अब ट्वेंटी एट तो ऑप्शन नहीं है, रीड की वैल्यू यहाँ पर फोर्टीन दी गई है, सो फोर्टीन कैसे आएगा? अगर हम ट्वेंटी एट को टू से डिवाइड कर देंगे तो फोर्टीन आ जाएगा। इस तरीके से हमने क्या किया, रीड की वैल्यू का कैलकुलेशन कर लिया। सिमिलरली अब हमें लर्न पता करना है, ठीक है। सो लर्न में एल क्या होता है, ट्वेल्व, ई फाइव पे आता है, ए वन नंबर पर आता है, आर आता है एटीन पे एंड एन आता है फोर्टीन पे। इसको ऐड करोगे तो रिजल्ट फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी को टू से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। सो इस तरीके से एक और क्वेश्चन मैं आपको देती हूँ, ठीक है। आप लोगों ने इस पे एक सेपरेट वीडियो ही मैं लेकर आऊंगी, अगर आपको चाहिए कमेंट कर दीजिए किस तरीके के क्वेश्चंस अलग से वीडियो में करवाऊं ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है P Q R and S are playing carrom. तो ये चार लोग कैरम खेल रहे थे, ओके। पी और आर क्या है, पार्टनर है, और एस और क्यू पार्टनर है। S is right to R, S क्या है देखो, तो इसमें पहले तो आप लोगों को क्वेश्चन पढ़ लेना है, S is right to R, ठीक है। एस बैठा है आर के राइट साइड पे, तो इस तरीके से एस हो गया आर के राइट साइड पे, and the face of R is towards the west. So इसमें मैं आप लोगों को एक पहले तरीका बता देती हूँ कि करना क्या है, ठीक है। देखो पहले आपको डायरेक्शंस यहाँ पर मेंशन कर देनी है, ये है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। उसके बाद आपने क्वेश्चन को पढ़ना है फिर से। S is right to R and R is toward west. Are किस तरफ है? वेस्ट की तरफ को बैठा हुआ है, यानी कि आर का फेस जो है वो वेस्ट की तरफ है। इसका मतलब आर कहाँ है? ईस्ट पे बैठा है। Then what, और एस कहाँ है? आर के राइट साइड पे है। सो एस कहाँ पर आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा। Then what will be the direction of Q's face. So Q कहाँ पर बैठा है ये पूछा है। सो क्यू देखो यहाँ पर बैठा है। कैसे पता चला? क्योंकि इस क्वेश्चन में बोला है कि एस और क्यू पार्टनर है। सो पार्टनर हमेशा आमने सामने बैठते हैं। सो एस और क्यू पार्टनर है, एस की पोजीशन इन्होंने बताई है, क्यू यहाँ पर आ जाएगा। सो पूछा गया है कि किस डायरेक्शन में क्यू का फेस है। सो क्यू का फेस किस डायरेक्शन में है? नॉर्थ वाली डायरेक्शन में क्यू का फेस है, इस तरफ को मुंह करके वो बैठा है। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसको फिर से आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कॉम्प्रिहेंशन पे है। अब देखो ये पूरा पैराग्राफ बहुत इजी है, वीडियो को पॉज कीजिए, इस पूरे पैराग्राफ को पढ़िए एंड ये है आपके सामने क्वेश्चन, इसका आंसर मैं बता देती हूँ option number four. Next question भी सेम पैराग्राफ पर बेस्ड है, इसका क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए एंड क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर भी आप लोग देख लीजिए। ओके, सो अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर लिखे हुए हैं, question number twenty, nineteen and eighteen. Next question mathematics पर बेस्ड है। सो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो fill up three, seven, ten and fourteen. देखो इसको आपने ऐसे लिख देना है, थ्री थ्री और सेवन के बीच में कितने का डिफरेंस है? थ्री में अगर हम चार प्लस करते हैं तो सेवन आता है, चार में सॉरी सात में अगर हम लोग तीन जमा करते हैं तो दस आता है, और दस में अगर हम चार जमा करते हैं तो चौदह आ जाएगा। सेम क्या करेंगे, चार में चौदह में अगर तीन जमा कर देंगे तो रिजल्ट आ जाएगा सत्रह। So correct answer is option number B, that is seventeen. So यही होता है पैटर्न। अच्छा, अच्छे से इसको समझ लीजिएगा। रीजनिंग पे कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इस पे ऑलरेडी वीडियोस हमारे ऐप पर हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और डिटेल में आपको बता चुकी हूँ। Next question is which of the following is different from others. So कौन सा अलग है? इसके लिए देखो स्टूडेंट्स आपको ए बी सी डी पता होना चाहिए पूरा। देखो क्या होता है, अगर हम देखें T U V X, actual में क्या होता है, T U V W X, यहाँ पे इन्होंने डब्ल्यू को मिस कर दिया, ठीक है। उसके बाद हम एच I J L को देखते हैं, H I J K L, इन्होंने यहाँ पर के को मिस कर दिया, ठीक है। B C D F, B C D E F, यहाँ पर इन्होंने एफ को मिस कर दिया। यहाँ पर डिफरेंट पूछा है, सो डिफरेंट कैसे, कौन होगा डिफरेंट? अभी तक तो देखो कोई भी नहीं मिला। ओ पी आर एस देखें, ओ पी Q R S, ठीक है। सो इन्होंने ओ पी आर एस लिखा है, इन्होंने यहाँ पर देखो थर्ड टर्म को मिस किया जबकि फोर्थ टर्म को बाकी जगह मिस किया जा रहा है। So correct answer is option number B. So इसमें आपको ये सीक्वेंस याद होना चाहिए। Next is J is the mother of K. अब देखो इस तरीके के क्वेश्चन को बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। सिंपल सा ट्रिक मैं आपको बताती हूँ। जे जो है, एक सेकेंड रुकिएगा, देखो यहाँ पर पूछा गया है J is the mother of K, J is the mother of K, ठीक है। फीमेल के लिए माइनस का साइन यूज होता है और मेल के लिए प्लस का यूज होता है, लेकिन यहाँ पर अभी तक बताया नहीं गया है कि के मेल है या फिर फीमेल है। उसके बाद बोला गया है L is the son of J, L जो है वो J का सन है, यानी कि J के दो बच्चे हैं L और K, ठीक है। M is the brother of N, M और N अभी तक आपको नहीं मिले हैं, सो इस वाली स्टेटमेंट को आप स्किप कर सकते हो। उसके आगे बोला है N is the daughter of K, N जो है वो N है, ये N is the daughter of K, okay. Then who is the grandmother of M. अब देखो यहाँ पर N हमें मिल गया, आगे लिखा है M is the brother of N, यानी कि M is the brother of N। ये दोनों क्या है, ये दोनों भाई बहन है, सिबलिंग्स है। सो इसमें पूछा गया है who is the grandmother of M. So M की ग्रैंड मदर कौन हुई, M की मदर है K और K की मदर है J। सो ग्रैंड मदर कौन हुई, J। So correct answer is option number A. Next is if the proposition no men are honest, no men are honest is taken to be false, इसको अगर हम लोग फॉल्स मान लेते हैं, which of the following proposition can claim certainly true। देखो इस पे मैं आपके लिए एक वीडियो बहुत बार लेकर आई हूँ जिसमें मैंने आपको ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट बताया है। इसमें क्या होता है, ए ई आई ओ में क्या होता है, ए का मतलब होता है ऑल, इसका मतलब होता है सम, ये होता है नो और ये होता है सम not, ठीक है। सो इसमें देख सकते हो आप लोग नो मेन are honest. मैं इसमें कलर्स बार बार इसलिए चेंज कर रही हूँ ताकि आप लोगों को इजी हो जाए समझने में। नो मेन, इसमें बोला है no men are honest, so ये ई वाली स्टेटमेंट है। इस स्टेटमेंट को अगर हम लोग फॉल्स मान लेते हैं सो ट्रू कौन सी स्टेटमेंट होगी, इस स्टेटमेंट के साथ अगर हमें ऑपोजिट स्टेटमेंट लेनी है तो हम आई लेते हैं। अगर ये फॉल्स होगी तो ये वाली हमेशा ट्रू होगी, एंड अगर ये वाली स्टेटमेंट ट्रू बताई होती तो ये वाली स्टेटमेंट हमेशा फॉल्स होती। ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। वैसे ही ए और ओ के केस में भी होता है। सो, इसमें आई की बात करते हैं, सो आई मतलब some, so correct answer some men are honest. So ये है हमारा करेक्ट आंसर।
Next question is some idealists are fanatics, all reformers are idealist are and some formers are feminists. ये दोनों ही स्टेटमेंट्स में से आपको बताना है क्या है। सो, इसमें बोला है both the statements are true and R gives the correct explanation of A. So ये इसका करेक्ट आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है आई सी टी यूनिट में से पूछा गया। The internet protocol address of each computer is. So देखो इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस यानी कि I P address, आप लोगों ने इसके बारे में जरूर सुना होगा। जैसे किसी भी पर्सन का एक यूनिक नंबर, आधार नंबर होता है जो कि उनकी एक आइडेंटिफिकेशन होती है, वैसे ही जो भी कंप्यूटर इंटरनेट के साथ कनेक्टेड होता है, अब आपको तो पता ही है कि हर एक डिवाइस आज के समय में इंटरनेट के साथ कनेक्ट होती ही है, तो हर एक डिवाइस को एक यूनिक नंबर दिया जाता है जो कि I P address कहलाता है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर यूनिक नंबर, यूनिक एड्रेस ये होता है। Okay, next question is what is the full form of B C R as used in computer related activities. So ये भी आई सी टी यूनिट में से क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। बी सी आर की फुल फॉर्म पूछी गई है। सो स्टूडेंट्स इसकी फुल फॉर्म होती है बार कोड रीडर। अब देखो आप लोगों ने शायद ये नहीं सुना होगा, आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन एक एग्जाम्पल मैं बताऊंगी तो आपको क्लियर हो जाएगा। आपने ये वाला कोड तो जरूर देखा होगा, आप कुछ भी खरीदो, आप चाहे एक कोई दस रुपए की पेन खरीदो या फिर आप बड़ी सी कोई सौ रुपए की चॉकलेट ही खरीद लो, कुछ भी प्रोडक्ट आप खरीदते हो मार्केट से, सो उसमें ये कोड बना होता है। एंड जब आप लोग कभी किसी मॉल में जाते हो या फिर किसी भी शॉप पर जाते हो, बड़ी सी शॉप पर, वहां पर बिल जो बनाया जाता है वो इस कोड को इस मशीन से स्कैन करके बनाया जाता है, ठीक है। सो ये वाली जो मशीन है इसको बोला जाता है बार कोड रीडर, और ये जो कोड होता है इसको बोला जाता है बार कोड। ओके, इससे क्या होता है, इसमें सारी डिटेल्स हाइड की होती हैं उस प्रोडक्ट के बारे में जो कि आप लोग इस मशीन से रीड कर सकते हो, राइट। अगर आपने ये देखा है तो जरूर मुझे बताइए। Next question is which of the following is not an example of storage devices. So storage devices पर एक सेपरेट वीडियो मैं जल्दी से जल्दी आपके लिए लेकर आने वाली हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो स्टोरेज डिवाइसेस, देखो सी डी है, सी डी एक स्टोरेज डिवाइस है जिसके अंदर हम लोग सॉन्ग्स, मूवीज या कोई भी फोटो वीडियोस को स्टोर कर सकते हैं। सेम डी वी डी भी होती है, हार्ड डिस्क में भी ऐसा ही होता है। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर लूप पैटर्न। सो ये किसी भी तरह का स्टोरेज के लिए यूज नहीं होता। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ। ये होमवर्क क्वेश्चन आपकी तैयारी में मदद करेगा एंड एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। होमवर्क क्वेश्चन ये है कि फुल फॉर्म बताइए मुझे सी डी की और डी वी डी की। अगर आपको आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो चाहे आप लोग गूगल पे सर्च कीजिए आंसर को और फिर मुझे कमेंट करके बताइए। इससे क्या फायदा होगा, इससे बाकी स्टूडेंट्स को भी आप मदद कर रहे हो एंड एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आप लोगों को याद रहेगा कि हमने उस चीज को टाइप किया था कॉमेंट में, तो बहुत हेल्प आप लोगों की हो जाएगी। Okay, next is what is Norton. So Norton क्या है?
आप सभी ने कंप्यूटर यूज किया है, मोबाइल यूज किया है, तो आप लोगों ने वायरस का नाम भी सुना होगा। वायरस क्या होता है? कोई भी अनवांटेड फाइल्स अगर हमारे लैपटॉप, हमारे मोबाइल में आ जाती हैं तो उसको वायरस बोला जाता है। एंड वायरस को रिमूव करने के लिए या फिर उसको हमारे कंप्यूटर में आने, अंदर एंटर होने से रोकने के लिए यूज होता है एंटीवायरस। एंड एंटीवायरस का नाम है नॉर्टन। ठीक है, आप समझ सकते हो कि ये एक एंटीवायरस का एक ब्रांड है, एक टाइप है। ओके, नाम होता है ये नॉर्टन एंटीवायरस। ओके, सो आप लोगों के लिए देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं होल्ड पर रख रही हूँ। आई सी टी में एक इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे आप पे वीडियो लेकर आनी है, एक मेमोरी पे आप लोगों के लिए मैं वीडियो लेकर आने वाली हूँ, और एक आप लोगों के लिए एंटीवायरस एंड वायरस पे सेपरेट वीडियो आएगी। तो इसके अलावा भी कोई टॉपिक अगर आपको लगता है कि मुझसे अभी तक मिस हो चुके हैं, आप मुझे बता दीजिए, मैं जल्दी से जल्दी वो सेशंस आपके लिए लेकर आऊंगी। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how internet banking can be accessed through. So internet banking को कैसे हम यूज कर सकते हैं? आप सभी ने देखा है आजकल ऑनलाइन हम लोग गूगल पे यूज करते हैं या फिर ऑनलाइन घर पर बैठे ही बैंक के बेनिफिट्स उठा सकते हैं। तो वो कैसे होता है? मोबाइल में यूज कर सकते हो अगर आपके मोबाइल में इंटरनेट है, लैपटॉप में यूज कर सकते हो विद इंटरनेट फैसिलिटी, कंप्यूटर में भी यूज कर सकते हो with internet facility. So correct answer है ऑप्शन नंबर डी। बहुत इजी क्वेश्चंस हैं आप लोगों को, देखो यहाँ पर कितना लेवल इसका क्या है, आपको क्लियर आइडिया हो रहा होगा। Next is which of the following is not an input device. So input devices क्या होती हैं? कंप्यूटर के अंदर किसी भी डिवाइस की मदद से अगर हम लोग डेटा या इंफॉर्मेशन को एंटर करते हैं सो उसमें हमें मदद करती हैं इनपुट डिवाइसेस। ठीक है, सो माइक्रोफोन क्या करते हैं? माइक्रोफोन आवाज हमें अपनी बाहर की आवाज कंप्यूटर या मोबाइल के अंदर एंटर करने में मदद करता है। कीबोर्ड क्या करता है? कीबोर्ड में जो बटन्स होते हैं उसको अगर प्रेस करेंगे तो वो सारा डेटा कंप्यूटर के अंदर डालने में हमें मदद करता है। ठीक है, Mozilla Firefox and mouse. Mouse क्या करता है? माउस आप चलाओगे, किसी भी फोल्डर के अंदर क्लिक करोगे तो आप लोग उस फोल्डर को ओपन कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर ए, बी और डी ये तीनों इनपुट डिवाइसेस हैं। इसमें पूछा गया है not, so not में आ गया मोजिला फायरफॉक्स। ये क्या है? आउटपुट डिवाइस भी ये नहीं है। मोजिला फायरफॉक्स क्या है? ये आप लोगों के पास एक वेब ब्राउजर है। ठीक है, मोजिला फायरफॉक्स हो गया। आप लोग गूगल क्रोम यूज करते हो अपने मोबाइल फोन में भी। ठीक है, इसके अलावा आप लोग इंटरनेट एक्सप्लोरर को यूज करते हो। ये सब क्या है? वेब ब्राउजर है। इस पे भी एक सेपरेट वीडियो मैं कल ही आपके लिए लेकर आऊंगी। ओके, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, the National Disaster Management Authority functions under which union ministry. So राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण केंद्र जो है वो किस मंत्रालय के अंदर काम करता है? ये करता है आपका होम अफेयर्स के अंदर काम। सो, जितने भी मिनिस्ट्री हैं आपको ये पढ़कर जाना है कि कौन कौन सी मिनिस्ट्री किसके अंदर आती है एंड क्या क्या उनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। Next question is at this junction.
Juncture the development and environment have become what? They have become opposite to each other. देखो opposite क्यों उसको बोला गया है? अगर हम लोग कंट्री की या फिर किसी पर्टिकुलर एरिया की डेवलपमेंट कर रहे हैं तो उसके लिए हमें एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है। यानी कि कोई अगर प्रोजेक्ट बनाना है, कोई बिल्डिंग बनानी है या फिर कोई कुछ भी चीज़ बनानी है जिससे कि किसी ह्यूमन को हेल्प हो, उसके लिए ईजी हो, तो हमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है, बहुत सारे पेड़ काटने पड़ रहे हैं, या फिर अगर लोगों की सुविधा के लिए रोड हमें बनाने हैं तो भी हमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाना पड़ रहा है। तो वो सब चीजें क्या हैं, ये ऑपोजिट हैं एक दूसरे के। एंड वहीं अगर हम लोग पर्यावरण को बचाने लगेंगे तो ह्यूमन को जो है बेनिफिट्स नहीं मिल पाएंगे। Next is result of deforestation is. So जो पेड़ों के कटान होते हैं उसका क्या परिणाम है? सो, उसका परिणाम होता है डिस्टर्बेंस ऑफ नेचुरल बैलेंस, यानी कि जो देखो आप लोगों को पता है कि आज के समय में मौसम में कितनी आ, कितने ज़्यादा उतार चढ़ाव आते रहते हैं, है ना। सो, पेड़ कट रहे हैं जिसकी वजह से बारिश कम हो रही है, हमारे पर्यावरण को नुकसान हो रहा है। सो नेचुरल बैलेंस जो होता है उसमें डिस्टर्बेंस होती है, उसका संतुलन बिगड़ जाता है। एक्सटिंक्शन ऑफ मेडि मेडिसिनल प्लांट्स, यानी कि जो भी मेडिसिन, जो औषधि वाले प्लांट्स होते हैं, जिससे जड़ी बूटियां होती हैं, जिससे बहुत सारी बीमारियों को पहले के ज़माने में ठीक किया जाता था, वो भी कट रहे हैं जब हम पेड़ काट रहे हैं या वनों को काट रहे हैं। रेन साइकिल बिकम्स इर्रेगुलर, आप लोगों को पता है कि बारिश जो गड़बड़ होती है कि किसी भी समय बारिश हो जाती है, कभी भी तेज गर्मी आ जाती है, ये सब किसकी वजह से है? डिफॉरेस्टेशन की वजह से है। So correct answer is option number D, that is all of the above. Students, अगर आपको ये सीरीज पसंद आ रही है एंड आप और भी क्वेश्चन सीरीज मुझसे चाहते हो कि मैं सॉल्व करके लेकर आऊं ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं, तो मुझे कमेंट कर दीजिए, या पर्टिकुलर टॉपिक पर आपकी कोई डिमांड है तो भी मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूंगी। Next is environmental management is related with what? So environment को यानी कि पर्यावरण का प्रबंधन किस चीज से संबंधित है? सो, ये प्रिजर्व प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन यानी कि संचयीकरण और संरक्षण दोनों से ही जुड़ा हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है which one of the following is not not a natural hazard. Natural hazard मतलब प्राकृतिक आपदा कौन सी नहीं है? अर्थक्वेक भूकंप प्राकृतिक आपदा है, सुनामी भी एक प्राकृतिक आपदा है, उसके अलावा फ्लैश फ्लड आकस्मिक बाढ़ जो होती है वो भी एक प्राकृतिक आपदा आपदा है। न्यूक्लियर एक्सीडेंट्स जो हैं ये प्राकृतिक नहीं होती है, ये मानव निर्मित होती है। Next question is according to revised grading pattern of N A C the highest grade is what? So इसके आंसर पे जाने से पहले मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि नेचुरल हजार्ड्स कौन कौन से हैं उसकी लिस्ट आपने याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा जैसे इस बार देखो भूकंप आया, आप लोगों को पता होगा लेटेस्ट न्यूज, कितना ज्यादा अर्थक्वेक आया था, अर्थक्वेक का क्या रीजन हो सकता है, ठीक है, क्या क्या इसके कारण हो सकते हैं, ये सब एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा आप लोगों से सोलर एनर्जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप लोग जरूर पढ़कर जाइएगा। So highest grade A plus plus कर दी गई है नैक के द्वारा। नैक की फुल फॉर्म क्या है एग्जाम में पूछा जा सकता है, मैं नहीं बताऊंगी, ये भी आपके लिए होमवर्क है जो कि आप मुझे कमेंट करके बताओगे, वहां पर ही मैं आपको बताऊंगी कि आपका सही है आंसर या गलत है। नैक की full form. Next question assertion reason based है, इसमें पूछा गया है sustainable development is critical to wellbeing of human society and कारण ये बताया गया है environmentally sound policies do not harm the environment और deplete the natural resource code resource, ठीक है। सो इसके कोड्स गिवन है। सो करेक्ट आंसर ये है कि बोथ स्टेटमेंट्स are true, लेकिन रीजन जो है वो इसको करेक्टली आइडेंटिफाई एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। अगला क्वेश्चन इकोसिस्टम से रिलेटेड है। तो सबसे पहले इकोसिस्टम आप लोगों को पता होना चाहिए कि होता क्या है। देखो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें स्टेटमेंट्स दी गई हैं कि ecosystem comprises both biotic and abiotic component. So ecosystem एक जियोग्राफिकल एरिया है, ठीक है, ये एक जियोग्राफिकल एरिया है जहां पर प्लांट्स, एनिमल्स और भी छोटे छोटे जीव जंतु ये सब चीजें क्या करते हैं, रहते हैं, एक साथ रहते हैं, एक in the form of bubble of life, ठीक है। सो इसको सिंपल लैंग्वेज में हम कहें क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले वो अपने परिवेश से संबंधित सभी पौधे व पशु इस कैटेगरी के अंदर आते हैं। सो, इसमें डायरेक्टली आंसर पे जाते हैं, that is one and two. Ecosystem comprises biotic and abiotic component and solar radiation is the main driving force of ecosystem. Solar radiation मतलब क्या होता है, इसका मतलब सौर विकिरण जो होता है, सूर्य की जो एनर्जी होती है वहीं से इन लोगों को एनर्जी मिलती है एंड वहीं से इन लोगों को जीवन अच्छे से मिलता है। ये एक क्लोज्ड सिस्टम नहीं है एंड उनकी अपनी प्रोडक्टिविटी भी नहीं होती है। Next question is Indira Gandhi National Open University. अब देखो यहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। Indira Gandhi National Open University मतलब इग्नू। इग्नू से बहुत सारे बच्चे कोर्स करते हैं, ये वही बात की गई है। इग्नू को कब एस्टैब्लिश किया गया? इसको नाइनटीन एटी फाइव में एस्टैब्लिश किया गया। सो, आप लोगों को पढ़कर जाना है इग्नू के बारे में सब कुछ कि कब एस्टैब्लिश किया गया, किसने एस्टैब्लिश किया, एग्जैक्ट डेट कौन सी थी इसकी एस्टैब्लिशमेंट की, इसके अलावा इग्नू की क्या क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, इग्नू के लेटेस्ट चेयरमैन या फिर लेटेस्ट अथॉरिटी, हायर अथॉरिटी कौन कौन सी है, ठीक है, ये सब आपने पढ़कर जाना है, एग्जाम में आएगा।
Next is teacher working for the rehabilitation of disabled children must register themselves with what? They must register themselves with R C I. Next question is the Indian Institute of Advanced Studies situated in? It is situated in Shimla, that is in Himachal Pradesh. Next question is the regulatory body for distance education in India is? So regulatory body जो कि distance education India में करवाती है वो है यूजीसी। यूजीसी की फुल फॉर्म क्या है? University grant commission. सो ये U G C, C B S E, I C, A I C T E, इनकी आपको रोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फुल फॉर्म सब कुछ पता होनी चाहिए, ठीक है। एग्जाम में जो ऑप्शंस होते हैं ना उनमें थोड़ी थोड़ी सी डेफिनेशंस में फर्क होता है, तो आप लोग कंफ्यूज हो सकते हो। तो इसलिए अच्छे से इन चीजों को क्लियर करके जाइएगा। जैसे कि अगर हम बात करें यूजीसी डिस्टेंस एजुकेशन में भी हमें हेल्प करता है इग्नू के साथ मिलके। सीबीएसई क्या करता है, ये हमें स्कूल एजुकेशन में प्रोवाइड कराता है, एनसीईआरटी भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। A I C T E All India Council for Technical Education इसकी फुल फॉर्म होती है। ये जितने भी टेक्निकल कोर्सेज हैं जैसे कि इंजीनियरिंग कोर्सेज होते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं, उसमें हमें मदद करता है। उसका पूरा करिकुलम सेट करना, syllabus सेट करना, ध्यान रखना हर एक चीज़ का, ये ए आई सी टी ई की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। Next question is who was the first chairman of U G C. देखो मैंने आप लोगों को बताया था ना कि यूजीसी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। वैसे मैंने आपको बताया इग्नू के फर्स्ट चेयरमैन, करंट चेयरमैन कौन है, कब शुरू हुआ, ये पता होना चाहिए। तो देखो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। So first chairman was professor S S Bhatnagar. ये क्वेश्चन यूजीसी नेट में बहुत पहले पूछा गया था, I think two thousand sixteen seventeen में पूछा गया था और एटीन में इधर पूछा गया। तो बहुत बार ऐसा होता है कि नेट एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं, बेसिक लेकिन एडवांस नहीं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डेटा इंटरप्रिटेशन में से फोर स्टूडेंट्स के यहाँ पर टेबल में दिया गया है O P Q R and चार सब्जेक्ट्स दिए गए हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है। इसके बेस पे क्वेश्चन ये दिया गया है। ए स्टार का मतलब है एब्सेंट, जैसे कि ये पेपर सब्जेक्ट में सब्जेक्ट टू में क्यू जो है एब्सेंट था, सब्जेक्ट फोर में ये वाला स्टूडेंट एब्सेंट था, इस तरीके से। Which student has got sixty to sixty-five percent in the total of attempted paper? तो देखो सिक्सटी और सिक्सटी फाइव परसेंट के बीच में किन्होंने स्कोर किया है। अब इसमें आपको कैलकुलेशन करनी ही नहीं है, ये इतना बेसिक क्वेश्चन है कि आप लोग डायरेक्टली इसको देख करके बता सकते हो, ठीक है। वो कैसे, अब देखो ओवरऑल अगर आप पहले ओ के जितना भी स्कोर है उसको कैलकुलेट करो, देखो मैक्सिमम स्कोर साठ से ऊपर हो जाएगा जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर देखोगे स्कोर बहुत कम है, साठ और पैंसठ के आसपास नहीं होगा। यहाँ पर साठ पैंसठ के आसपास हो सकता है, लेकिन बीच में एक एब्सेंट मार्क है। एंड लास्ट वाले में भी देखो एक एब्सेंट मार्क है, लेकिन फिर भी ये साठ से पैंसठ के बीच में हो सकता है। तो ओवरऑल देखकर ही आपको पता चल रहा है कि हाईएस्ट वैल्यूज कहाँ पर है। हाईएस्ट वैल्यूज ओ में है, तो साठ से लेकर के पैंसठ प्रतिशत स्कोर किन्होंने किया है, ओ ने किया है। Next question is which student has got minimum average marks. So minimum average marks किन्होंने लिए हैं ये भी आपने देखना है। इसके लिए आपको सबको प्लस करना है। इनको अगर सबको प्लस करोगे तो आपको आ जाएगा टू फोर्टी वन, इसको अगर प्लस करोगे तो फटाफट से कैलकुलेट कर लीजिए, ये आ जाएगा नाइन्टी नाइन, नेक्स्ट आ जाएगा दो सौ दस और लास्ट आ जाएगा आपके पास टू हंड्रेड सिक्सटीन, ठीक है। सो देखो मिनिमम किसका है, मिनिमम है यहाँ पर पी का score, that is ninety nine. So correct answer is option number two. बहुत इजी क्वेश्चन है। Next question again D I based है, लेकिन यहाँ पर आपके टेबल की जगह पाई चार्ट दिया गया है। सो इसमें देखो पाई चार्ट में एक चीज ध्यान रखिएगा कि ओवरऑल देखो किसी भी सर्कल में ओवरऑल डिग्री में बात की जाती है, तो किसी भी सर्कल की डिग्री थ्री सिक्सटी होती है, तो ये आपको याद रखना है। What is the percentage of expenditure on education, but uh, sorry education out of total monthly expenditure? So अब देखो इस क्वेश्चन में टोटल कितना है, टोटल मंथली एक्सपेंडिचर बोला है। सो टोटल एक्सपेंडिचर है इनका थ्री सिक्सटी, राइट। एंड यहाँ पर पूछा गया है percentage on education, so education में है नाइन्टी परसेंट। सो परसेंट में है लेकिन ये डिग्री में है, तो इसको कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, इसको आप करोगे ninety by three sixty into hundred. So जब आप लोग इसको पूरा कैलकुलेट करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा twenty five percent. So correct answer is option number C. Okay, next question is if expenditure on food is fifteen hundred then what will be the expenditure on cloth. So देखो फूड यहाँ पर वन सेवेंटी परसेंट बताया गया है एंड ये बोला है कि इसमें टोटल फिफ्टीन हंड्रेड है, ठीक है। सो वैसे ही क्लोथ में बताना है, तो वन सेवेंटी का फिफ्टीन हंड्रेड बनता है, तो सेवेंटी का हम कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये अप्रोक्सीमेटली आप लोगों का फाइव हंड्रेड बनता, लेकिन फाइव हंड्रेड कोई भी ऑप्शन नहीं है। सो करेक्ट आंसर आ जाएगा नन ऑफ these. सो इसमें आपको देखो कुछ भी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी, बस लॉजिक लगाना था, बिना पेन उठाए भी आप इनको सॉल्व कर सकते थे। Next question is most of the guitarist are beard males. देखो जो गिटार बजाने वाले लोग होते हैं वो दाढ़ी वाले मर्द होते हैं, ये इसमें कहा गया है, ठीक है। If A represent male, ठीक है, अगर ए बोलता है कि मेल है, बी बताता है कि बियर्ड वाले मेल है यानी कि दाढ़ी वाला पुरुष है, ठीक है, और सी बताता है गिटारिस्ट है, यानी कि वो गिटार बजाते हैं। सो करेक्ट आंसर कौन सा है आपको बताना है कि most of the guitarist are beard male. ये आपको इन कीवर्ड्स के साथ ध्यान रखकर चेक करना है, ठीक है। सो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आप यहाँ पर देख सकते हो, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। ये वेन डायग्राम इसको बोलते हैं, वेन डायग्राम। बहुत इजी है, कुछ भी नहीं करना, कैलकुलेट ए बी सी, यानी कि तीनों में थोड़ा थोड़ा पार्ट, यानी कि मेल भी है, बियर्ड वाला मेल भी है और गिटारिस्ट भी है, वैसे ही बाकी दोनों में भी होगा। Which one of the following Venn diagrams correctly illustrate the relation among carrot, food and vegetable? देखो कैरेट क्या है, कैरेट एक वेजिटेबल है और एक फूड भी है। ओके, सो इन तीनों के बीच में रिलेशनशिप अगर देखें तो क्या होगा, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। देखो ये है मान लीजिए वेजिटेबल, ये है मान लीजिए फूड, फूड के अंदर वेजिटेबल्स आ जाती हैं, वेजिटेबल के अंदर कैरेट आ जाता है। सो, ऐसे आप इसको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। Okay, so I hope students आज का ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर कोई डाउट है, किसी भी क्वेश्चन में कोई क्वेरी है तो कमेंट कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर सेशन पसंद आया तो भी मुझे मोटिवेटेड रखने के लिए आप मुझे कमेंट जरूर कर सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.